कि दोस्तों मेरा नाम है निशान मेता और आप दिख रहेगी कि निशान तो मैं आज अपको अपनी अन्बॉक्सिंग वीडियो दिखाने वाला हूं जो कि कुल पैड़नूद 3 लाइट की है और मैंने एमेजन.com से लिए है टॉट इंस है और 61999 का फोन तो यह आप फोन देख सकते हैं फोन का जो बॉक्स है और यहां पर कुछ डीटेल्स दी गई है वाइट कलर का पूरा बॉक्स है और शैंपिंग वाइट वर्जन का फोन है और यहां पर लिखा गया है कि 7499 MRP है पर यह 7000 र वो कवर निकाल दिया है और शील भी तोड़ने जा रहा हूं तो मैंने वीडियो फास्वाइड की है जैसे कि आपका टाइम बच सकते और मैं आपको जादा से जादा चीज़े दिखा सकते तो आप देख सकते हैं यह फोन है फोन को मैं थोड़ी देर साइड रख में रखते रही है और यह जो डिवाइडर है उसमें ही मैन्यूवल से बहुत सारी तो मैं वो देखने तो नहीं जाओंगा और आप देख सकते हैं कि यहां पर मैंने जो पावर ब्रिक है उसका इंफोर्मेशन दिखा रहा हूं जो कि फाइव वोल्ट वन एंपियर की है और नॉर्मल है फास्ट शार्जर नहीं है पर आपको बिल्ट इन फास्ट शार्जर मिल जाता है जो कि सौफटर से आप इंक्लूट कर सकते हों तो यह जो है यह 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 है और इसमें एक बटन भी है जो की क्लिकी है और काफी अच्छा है और यह डेटा के बद है जो की स्टांडर्ड है माइक्रो वेस्बी काइंड और आप इससे अच्छे से यूज कर पाएंगे और क्वालिटी भी काफी अच्छी दिखरीए तो मैं अभी थोड़ा बॉक्स क साइड में रखके फोन के बारे में आपसे डिसकेस करता हूं तो यह फोन है पांचीट का डिस्पले है इसमें 720p डिस्पले है 13 मेगाफिसल ड्रियर कैमेरा जो की फिंगर क्विंट और एलेडी लाइट के साथ और सेकेंडरी नॉज कैंसलेशन माइक के साथ दिया गया है 3. है फोन जैक है पावर बटन है क्लिकी है और जो माइक रोइस बी और सेकेंडरी माइक जो है वह और यह जो है वॉल्यूम रोकर काफिकन है यह 720p डिस्पले है और काफि अच्छा है पांच इंच का डिस्पले तो यहां पर एक जगार दी है जहांसे मैं फोन कुछ इस तरह बैक कवर निकाल सकता हूँ और अपने SIM card और memory card लगा सकता हूँ इसमें micro USB Micro SIM card लगते हैं जैसे कि मैं लगा रहा हूँ और दू SIM card लगते हैं और SD card लगता है SD card भी मैं लगा लेता हूँ और यह 16 GB का किंश्टन का SD card है और SAR value भी वहां पर दिखाए गई थी और 2500 mh की बैटरी जो की नॉन यूजर रिम तो मैंने decide किया कि मैं यही वीडियो में आपको सब बता दूँगा तो यहां पर एक एक फिंगर प्रिंट नाम का जिससे आप सिंगर प्रिंट एडियाल कम कर सकते हैं कोई नए डालना है तो नए डाल सकते हैं तो मैं यहां पर एक फिंगर प्रिंट जो है पास फिंगर प्रिंट आप डाल सकते हैं तो मैं एक डिलीट करके आपको कैसे डालते हैं वो दिखाता हूं तो आप देख सकते हैं कि मैंने फिंगर अपनी लगाई है मैं स्क्रीन रेकॉर्ड कर रहा हूं क्योंकि मेरे कैमेरी के बैटरी लो हो चुकी है तो आपको ऐसे दिखाना पड़ेगा तो दस क्लिक लगते हैं फिंगर प्रिंट को एक बार रजिस्टर होने के लिए तो आप देख सकते है कि मैं दीरे दीरे आपको एक एक बात बताऊंगा 13 मेगा पिक्षल बैट केमेरा 5 मेगा पिक्सल फैंड केमेरा तो अभी तो मैं आपको एस पी लॉग करके एक रहा है तो आप दिख सकते हैं यह तो मैं इसलिए खुल गया तो आगे मैं दिखता हूं अभी में ऊपन कर लेता हूं तो मैंने वह जैसे फिंगर्मेंट लगा और मैंने क्लोस कर ली है तो अभी उपर से मैं जैसे करता हूं उसमें multitasking करके हैं तो multitasking भी ये phone में दी गई है जो कि अच्छी बात है तो आप देख सकते हैं कि मैं कैसे करता हूं messaging app खूल रहा हूं और email है दोनों का दिखाता हूं messaging app खुल चुकी है और email खुल तो आप ऐसे adjust भी कर सकते हैं जो बीच में शूता सा उंगली का जिया गया है वहां से तो अच्छे से आप multitasking एक साइड वीडियो एक साइड दो चीज चला सकते हैं और मैं आपको Android वर्जन भी दिखा देता हूं 5.1 Android वर्जन है और जो बिल्ट नमबर है वर्जन 21 है क्योंकि मैंने अपडेट लाज किया था और storage दिखा देता हूं टोटल 16GB की storage है पर आपको उसमें से 10.59GB यानि 10.60GB आपको मिल जाती है खाली क्योंकि अच्छी बात है और 3GB के RAM देज़े मैंने इतने सारे application डाले है फिर भी आप देख सकते हैं 1.3GB RAM अवेलिबल है मैंने सोचा कि आपको camera का जो भी है वो भी लिखा देता हूं तो camera का interface कुछी इस तरह है यह मैंने camera open कर लिया है और आप देख सकते हैं मैं बहुत ली dark room में हूं मैं इसमें 3 mode दी गए है photo, video और pro mode यह मेरा laptop है अब देख सकते हैं और जो screen है वो portrait mode में record हो रही है तो आपको थोड़ी सी दिक्कत होगी यहां पर video mode में में switch करता हूं ऐसे swipe करने से आप switch कर सकते हैं यहां पर भी front facing camera और flash का option है और कुछ modes भी दिये गए है जैसे कि आप देख सकते हैं modes यहां पर option है कि apps के जैसा दिखता है और आप देख सकते हैं कि मैंने select किया और either slow motion, fast motion और delay video और face beauty यह चार mode है और flash भी काफी अच्छी है तो आप देख सकते हैं पोटो में भी कुछ mode दिये गए है face beauty, HDR, beam light, shot, smile shot, panorama और V shot means V जैसा shape करेंगे तो photo अपने आप दीक हो जाएगी तो आप देख सकते है pro mode है pro mode में भी same चीज़ा है पर आप focus adjust कर सकते हैं यह button दिया गया pro से ISO adjust कर सकते हैं मैं 800 तक बढ़ा सकता हूं exposure 1.2 तक कर सकते हैं 2.0 तक कर सकते हैं और यहां पर काफी अच्छा interface दिया गया है 30MP rear camera और 5MP front camera और अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा हो तो ज़रूर subscribe करें और like share और comment किजिए अगर कुछ आपको changes दिखने हैं तो वह भी मैं आपको अगले वीडियो में changes करके दिखाऊंगा मेरा camera view view, gaming review और full review आने वाला है तो आप उसके लिए wait कर सकते हैं करुंगक दो झाला है करें दिखी ऑघ बाला है